shree shivay namastubhyam. गुरुजी पंडित जी pradeep mishra ji ने सावन महीने की विशेष तिथियों पर करने वाले विशेष उपाय बताए हैं और वो एक नहीं अनेक उपाय गुरुजी द्वारा बताए गए हैं। गुरुजी ने कहा था सावन महीने में चाहे वो अष्टमी तिथि हो, चाहे वो नवमी तिथि हो, चाहे दसवीं तिथि हो, चाहे वो एकादशी हो, चाहे वो प्रदोष हो, शिवरात्रि हो, हर एक तिथि का अलग ही महत्व होता है। जी हाँ, क्योंकि साल भर में हम सावन महीने का जैसे इंतजार करते हैं, वैसे सावन महीने के दिन हर एक दिन हर एक दिन एक तिथि विशेष खास और महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि साल भर बाद फिर हम इन उपायों को कर पाते हैं। चलिए वीडियो शुरुआत करते हैं। स्वागत है moditiofficial channel पर। अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट में shree shivay namastubhyam हर हर महादेव अवश्य लिखिएगा। पहला उपाय देखिए, सावन माह की अष्टमी है रविवार की, जी हाँ 28 जुलाई की, और नौमी तिथि है सोमवार की, जी हाँ 29 जुलाई की। ये उपाय को आप अष्टमी और नवमी दोनों तिथियों में से जब समय मिल जाए आप यह विशेष उपाय कर सकते हैं। देखिए, यह उपाय उस कार्य के लिए लगे पड़े हो जो कार्य काफ़ी समय से पूरा नहीं हो रहा है, तो इस आप इस उपाय को कर सकते हैं। नया मकान खरीदना है, नई गाड़ी लेना है, या नया बच्चों का विवाह करना है, या कोई नया कार्य आपको ऐसा करना है जिसके लिए पैसों का इंतजाम नहीं हो पा रहा है, तो आप यह उपाय करें। साथ में अगर कोई मनोकामना है जो बाबा से कई महीनों से प्रयास कर रहे हैं कि बाबा सुन ले सुन ले सुन ले और नहीं सुनते, तो विशेष तिथि पर, जैसे कहते हैं ना किसी का बर्थडे रहता है उस दिन हम विश करते हैं तो वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है, तो वैसे ही सावन महीने की अष्टमी तिथि अगर हम महादेव से कोई मनोकामना कहते हैं और यह उपाय करके कहते हैं तो बाबा सुनता ही सुनता है। जी हाँ, ये गुरुजी पंडित जी pradeep mishra ji द्वारा बताया गया उपाय है। इस उपाय को आप रविवार के दिन और सोमवार के दोनों तिथियों में से किसी एक दिन कर सकते हैं। इस उपाय को करने के लिए आपको लेना है एक बेलपत्री। कितनी बेलपत्री? एक बेलपत्री, एक सफ़ेद पुष्प, जी हाँ एक सफ़ेद पुष्प, एक गुलाब का पुष्प, लाल गुलाब या लाल कोई फूल चल जाएगा, और एक समीपत्र। ठीक है, ये सामग्री लेके आपको शिवालय जाना है। शिवालय पहुंचकर ये सभी सामग्री को एक साथ एक ही हाथ में पकड़ लेना है, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं, बेलपत्री भी, सफ़ेद पुष्प भी, गुलाब भी और समीपत्र भी हाथ में पकड़कर आपको अपनी मनोकामना को बोलते हुए shree shivay namastubhyam मंत्र का जाप करते हुए, मंत्र का स्मरण करते हुए आपको महादेव की सबसे छोटी पुत्री माँ अशोक सुंदरी के स्थान पर समर्पित कर देना है। इस उपाय को करते समय आपको एक विशेष नाम लेना है, वह नाम है कांता चक्र। जी हाँ, कांता चक्र का स्मरण करते हुए आपको यह विशेष उपाय करना है। कोई भी मनोकामना हो, किसी मनोकामना के लिए आप ये उपाय कर सकते हो। कांता चक्र का स्मरण करेंगे, माँ सुंदरी के स्थान पर सभी सामग्री को समर्पित कर देंगे, हाथ जोड़कर प्रार्थना करेंगे और अपने घर की ओर आ जाएंगे। तो ये विशेष उपाय आप सोमवार रविवार कभी भी कर सकते हैं।
दूसरा उपाय, इस उपाय को आप, जी हाँ, इस उपाय को आप सावन माह की नौवीं तिथि यानी सोमवार के दिन अवश्य करिएगा। जी हाँ, क्योंकि ये जो उपाय है, ये आप, ये भी उपाय आप मनोकामना पूर्ति के लिए कर सकते हैं। गुरुजी ने कहा था बहुत दुखी हो, बहुत तकलीफ में हो, बहुत कष्ट में जीवन चल रहा है, कुछ समझ नहीं आ रहा है, सारे रास्ते बंद हो चुके हैं, क्या करें क्या ना करें, क्या बाबा हमारी सुनेगा, ऐसा मन में विचार आ रहा है कि बाबा हमारी सुनेंगे, कब सुनेंगे, हम तो काफ़ी समय से बाबा से कह रहे हैं, कई सालों से कहते आ रहे हैं, जल चढ़ाते आ रहे हैं, बाबा सुन नहीं रहा है। तो गुरुजी ने कहा था ये उपाय करो। क्या करना है, आपको लेना है एक बेलपत्री, हाँ एक बेलपत्री, पीला चंदन, और आपको लेना है सात चावल के दाने। कितने? सात अक्षत खड़े साबुत चावल के दाने। क्या करेंगे, एक बेलपत्री की ऊपर वाली पत्ती के नीचे जो डंडी होती है, आप वीडियो में देख सकते हैं, यहाँ पर आपको लगाना है पीला चंदन। डंडी पे लगाना है, बेलपत्री पे नहीं लगाना है। बेलपत्री की डंडी जो होती है उस डंडी पे बीच में, ये यहाँ पर जो लगा दिख रहा है ना वीडियो में आपको, यहाँ पर आपको लगाना है पीला चंदन। पीला चंदन लगाने के बाद आपको बेलपत्री के ऊपर सात चावल के दाने रखना है। कितने चावल के दाने? सात चावल के दाने रखना है। अब ध्यान रखें, इस उपाय को करने के लिए जब आप मंदिर शिवालय जाए तब आपको राइट हैंड से, यानी अपना जो राइट हैंड हो उधर से ही मंदिर के अंदर प्रवेश करना है। उसके बाद जब नंदी जी के पास से होकर गुजरोगे, क्योंकि नंदी जी बाहर बैठे रहते हैं, नंदी जी के पास से जब गुजरोगे तो नंदी जी का जो राइट हैंड हो यानी राइट पैर हो, उस राइट पैर के पास आपको खड़े रहना है एक सेकेंड के लिए, shree shivay namastubhyam बोलना है और फिर नंदी जी के पास से होते हुए आपको निकलना है राइट हैंड राइट लेग के तरफ से, यानी राइट पाँव, सीधा पाँव की तरफ से निकलना है। फिर आपको शिवालय पहुंचकर महादेव के शिवलिंग के ऊपर बेलपत्री को सेम ऐसी की ऐसी समर्पित कर देना है। डंडी के ऊपर चंदन लगाएंगे, सात चावल के दाने रखेंगे और बेलपत्री को शिवलिंग पर समर्पित कर देंगे। डंडी का भाग किधर करेंगे आप वीडियो में देख सकते हैं, आपसे बिल्कुल ऑपोजिट। ये विशेष उपाय आप सावन महीने की नौवीं तिथि के दिन ही सावन सोमवार, दूसरा सावन सोमवार है ये, इस दिन कर सकते हैं। तीसरा उपाय, ये उपाय वंश वृद्धि के लिए। जी हाँ, यानी वंश की वृद्धि नहीं हो रही है, घर में कोई संतान नहीं हो रही है, कितने बहुत परेशान रहते, दुखी रहते कि हमारा संतान कब बढ़ेगी, हमारे वंश की वृद्धि कब होगी। जी हाँ, वंश वृद्धि के लिए, तरक्की के लिए और उन्नति के लिए भी आप यह उपाय कर सकते हैं। और इस उपाय आप सावन महीने की अष्टमी को, सावन महीने की नवमी को, दोनों दिन में से कभी भी कर सकते हो। करना क्या है, आपको लेना है गेहूं के दाने। जी हाँ, कितने दाने? 108 दाने गिनकर आपको घर से ही लेकर जाना है शिवालय। कितने दाने? 108 दाने गेहूं के। गेहूं के 108 दाने रहे।
शिवलिंग के ऊपर अपनी मनोकामना को बोलते हैं। वंश वृद्धि के लिए, तरक्की के लिए, उन्नति के लिए, बच्चों की तरक्की नहीं हो रही है, उन्नति नहीं हो रही, प्रमोशन नहीं हो रहा है, उसके लिए भी कामना करते हुए आपको, यानी ये उपाय जो है विशेष वृद्धि के लिए होता है, तरक्की के लिए होता है। 108 गेहूं के दाने शिवलिंग पर समर्पित कर देना है, बस इतना सा करना है। कब करना है? आप चाहो तो सावन की अष्टमी यानी रविवार को कर सकते हो या सावन महीने की नौवीं तिथि पर भी कर सकते हो। चौथा उपाय, ये उपाय गुरुजी ने कहा था सावन के महीने में कम से कम पाँच बार करना है और विशेष तिथियों पर करोगे तो बहुत अच्छी बात है। कोई भी मनोकामना के लिए अगर हम सावन के महीने में पाँच बार कर लेते हैं तो हमारी मनोकामना सावन के महीने में पूर्ण हो जाती है। ये जी हाँ, ये ऐसा उपाय है। करना क्या है, आपको जाना है बेलपत्री के वृक्ष के नीचे और बेलपत्री के वृक्ष की पत्तियों की छाँव में, जी हाँ, ऐसा वृक्ष ढूंढना है जिसकी छाँव में आप बैठ सकते हो। वहाँ बैठकर आपको shree shivay namastubhyam मंत्र का जाप करना है 108 बार। जी हाँ, अगर पुरुष कर रहे हैं तो वो ओम नमः शिवाय भी कह सकते हैं और स्त्री करेंगी तो नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ऐसे मंत्र का उच्चारण करते हुए 108 बार मंत्र का जाप करना है। कहाँ करना है? बेलपत्री के वृक्ष के नीचे। मान लो आपके घर के आसपास ऐसा वृक्ष नहीं है जिसकी छाँव में बैठकर आप ये उपाय कर सको, तो फिर आप शिवालय जाकर महादेव के ऊपर जो बेलपत्री चढ़ी हुई है उस बेलपत्री को उठाकर अपने मस्तिष्क से स्पर्श कराकर, अपने मस्तिष्क से स्पर्श कराकर फिर आप वहाँ बैठकर भी 108 बार मंत्र का जाप कर सकते हो। ठीक है, या फिर मस्तिष्क के ऊपर उस बेलपत्री को आप रख कर भी मंत्र का जाप कर सकते हैं। गुरुजी कहते हैं जैसे कि हम आंवला नवमी के दिन उपाय बताते हैं कि आंवला वृक्ष के नीचे बैठकर भोजन किया जाता है, तो आंवला की पत्ती सर पे रख लो और फिर उस वृक्ष के नीचे बैठकर आप भोजन कर लो। तो सेम वैसे ही आप क्या करो, बेलपत्री को सर पे रख लो चढ़ी हुई बाबा की, जो बाबा पे चढ़ी हुई बेलपत्री वो, और वो रख कर भी आप मंत्र का जाप कर सकते हो। अगर आप ऐसा भी नहीं कर सको तो क्या करें, बेलपत्री के वृक्ष की मट्टी, जी हाँ, बेलपत्री के वृक्ष की मट्टी थोड़ी सी लेकर अपने मस्तिष्क पर लगाकर, एक बिंदी का तिलक लगाकर अपने ही घर के मंदिर में बैठकर, अपने ही घर के मंदिर में बैठकर 108 बार मंत्र का जाप कर सकते हो। मंत्र आपको जो अच्छे से बोलना आता है बोले, ध्यान रखें गलत उच्चारण ना करें। जो भी मनोकामना से करते हो वो मनोकामना अवश्य पूरी होती ही होती है। कम से कम सावन के महीने में पाँच बार इस उपाय को किया जाता है। तो यह विशेष उपाय है जो आप सावन के महीने में कर सकते हैं। सावन महीने की अष्टमी तिथि है, नवमी तिथि है। वीडियो पसंद आती है अगर और लोगों तो ज़रूर शेयर कीजिएगा। और आप सभी को तो पता चल ही गया होगा कि गुरुजी 2 अगस्त को सावन माह का जो हर साल अभिषेक कराते हैं वो अभिषेक कराने वाले हैं, तो उसकी सामग्री अवश्य नोट कर लीजिएगा। पूजन अपने अपने घर में अवश्य कीजिएगा ताकि महादेव की कृपा आप पर हो, बाबा भी आपके घर में आकर आपकी सारी मनोकामनाओं को पूरा अवश्य करे। वीडियो पसंद आए तो और लोगों तक जरूर शेयर कीजिएगा। shree shivay namastubhyam, हर हर महादेव।